दोस्तों CUT के रिजल्ट आज आने वाला है ये मेडिया से पता चला है और इसका प्रूफ इस वीडियो में जरूर दिखाऊंगा और आप लोग जरूर देखके जाएगा कि CUT का UG का रिजल्ट आज आएगा ये कहां प्रूफ है मतलब कहां से ये खबर आई है उसको जरूर लेखके जाएगा इससे पहले स्टूडेंट फेड़ आप होके बहुत सारे कॉल्स किये हैं एंटिये के हेल्प लाइन पे लेकि आंसर मिला है और वो बच्चे क्या बोले हैं आप लोग इसको आप थोड़ा से स्क्रॉल करेंगे तो ये हिंदुस्तान टाइम्स की निउस है हिंदुस्तान टाइम्स ने बोला है कि फेड़ आप हो गए है स्टूडेंट सी यूटी के रिजल्स को डिले को लेके सेशन लेट हो सकता है उसके आशांका को लेके स्टूडेंट बहुत बार NTA को हेल्प लाइन को कॉल किये हैं उनके पास जवाब क्या मिला है वो मैं आप प्रूफ का है वो भी देखके जाईएगा तो स्टूडेंट फेड़ आप होके आप देख सकते हैं स्टूडेंट फेड़ आप बाई डिले हैब टेकन प्रूलिंग एंटी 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 यह कॉल किया है एक्ट्स अज प्राइम्री अड्मिशन टे फोटी सिक्सेंट्र उन इंक्लूडिंग मच इन डिमांड डेली युनिए डिले इन रिजल्ट्स विल अफेक्ट अड्मिशन टाइम्लांब्स और आल पार्टिसिपेंटि इंस्टूशन सब में सेशन डिले हो सकता है इसे क्या हो सकता है विकेंड पर क्लासेज लेने की जरूरत पड़ सकती है इव रिजल्ट आने के उमेठी 30 जून को और बहुत लोगों ने कॉल किया तो NTA के द्वारा जवाब आया कि देखिए रिमूफ एड्मिट काड लिंक्स यानि एड्मिट काड डाउनलोड करने के लिंक जो था वो रिमूफ कर दिया गया यानि अभी रिजल्ट आने वाला है यह NTA ने बोला है help line पे अब आप देखिए one person who appear for the test call of the NTA एक आदमी ने NTA call किया yesterday requesting clarity on the results timeline they wrote about their experience on Reddit post Reddit post पे इन्हों ने शेर किया saying they were impressed by the representative who answered the call but did not receive a clear answer अब बहुत खुश हुए है कि जो representative उठाया बहुत impressive उन्होंने बात की बहुत अच्छा बात किया लेकि result कब आएगा इसका clear answer नहीं दिया आगे देखिए आगे यह है genuine impressed by the representative answer the call quickly and also replied with the composers the student wrote the representative mention at least twice that admit card link have been removed from the website which means the results could be uploaded soon मतलब बार बार जो NTA के help line से यही जवाब आ रहा है कि आपका admit card का link remove कर दिया गया है अब result का link डाल दिया जाएगा when the student asked if they could expect the result this week the NTA representative asked them to wait and see wait and watch की pretty vague about it still with no official confirmation said to keep an eye on the website and also pointed out the admit card link twice the student wrote on reddit कहीं कहीं बाते की जा रहे हैं कि तीन से चार दिन के बीच में आएगा two days ago another COT hopeful had called the NTA help line with similar query they were told that the final answer key has yet to be released and the results would be declared three to four days after the answer key यानि NTA के help line से यह जवाब आया है कि जब आपका answer किया जाएगा उससे तीन से चार दिन के बीच में result आ जाएगा तो यह आप देख सकते हैं अगर एक दो दिन में आएगा तो result भी तीन चार दिन में आ जाएगा यह NTA ने कहा कि अगर answer की एक दो दिन में आ जाएगा तो आपका result भी तीन चार दिन में आ जाएगा री टेस्ट अभी हुआ था री टेस्ट आंसर की वस रिलीज यस्टेड़ी आववेबर दिर इस तील नो ओफिशल वर्ड और वेन इस टूदेंट गार देख से लेकिन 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 रुकिये तो सही यहां देखिए यह कितना बज़ अपडेट किया है आट बज़ के 19 मिनट पर 27 जुलाई को आपडेट की गई है यहां दो मिनट रिट टाइम से सी यूटी यूजी रिजल्ट है जो आज आउट होगा यह एंड़ी टीवी एजुकेशन से पता चला है एड़ीटेड बाई प्युनिती पांडे एजुकेशन पांडे जी ने इसको अपडेट किया है 27 जुलाई दोज़ चुलाई 24 को आट बज़ के 19 मिनट पर इंडियन एस्टेटन टाइम की रिजल्ट आज आज आएगा बाकी सब चीजे देख सकते हैं कि 30 जुन की आशाती आ दोस्तों आप लोग बेसावरी से इंतजार कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में बताईए आप लोग कितने एक्साइटेड है और कौन सी उनिविशिटी में एडमिशन लेना चाहते हैं मुझे भी इंतजार है आप लोगों को कमेंट का मिलते हैं इसी यूस्पल वीडियो में तब तक यो टेग गुट के रहे हैं जै हिंद जै भारत